वेलकम तो माई चैनल इगनू असाइनमेंट गुरू आज की वीडियो में बात करने वाले कि आप अगर ओनलाइन असाइनमेंट सम्मिट करना चाहते हैं अपने अपने हैंड रिटर असाइनमेंट अपने घर पे लिखे होंगे हाड कोपी में असाइनमेंट उसको किस तरह से स्कैन करके PDF बना सकते हैं उसकी वही मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं अगर आप online assignment submit करना चाहते हैं आपको PDF बनानी नहीं आते हैं आपको अपने assignment को scan करना नहीं आता है उनको PDF में convert करना नहीं आता है तो make sure आप फिश्यूर को पुराइन तक देखेगा वैं आपको step by step बताने वालों कि आप किस तरह से अपनी PDF बना पाएंगे चलिए सबसे पहले आपको demo दिखाता हूं तो देखे इस तरह का assignment होना चाहिए सबसे नीचे आपका hand return assignment है उसके उपर देखे आपको questionnaire पर लिखा हुआ है और सबसे उपर आपका front page लिखा हुआ है तो इस तरह से कुछ आपकी PDF आपको बनानी है तो चलिए हम मैं आपको बताता हूं कि आपको सबसे पहले कौन सा software को यूज़ करना होगा आपको एक software मिल जागा जिसका नाम है Cam Scanner आपको डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल में इसका लिंक आपको वीडियो की description box में मिल जाएगा क्लिक करना है क्लिक करने के बाद देखे यहां पर पहला पेज जो है इसके बाद आपको डुबारा से आपको क्लिक करना है उसके बाद जो भी आपको second page होगा आपको इसको स्कैन करना है स्कैन करना है उसके बाद देखे आपको सारे सारे pages को स्कैन करना है और आप चाहिए तो इसको भी एडज़ेस कर सकते हैं जिस तरह से मैं वीडियो में कर रहा हूं आप लेख सकते हैं के पाद के प्लिक कर देना है सबसक्र पहले हम आपको ढई हो किस तरश Pastayson आपसे प्पाइब करने जया सा प्ना लमें नाचा करपाएंगे उसके बाद को चोँड़का मैं आपको अससाइंडमेंट खोन लें इसका को आपको पनगेंट द्हा रहा है को बना रहे हों इसके बाद आपको दुवारार से अपना सॉफ्ट्रेट को ओपन करने के बाद दुवारा से आपको ऊपने इमेज को उसके बाद देखेंगा अपने image को select कर लिए जाए तो उसको दोनों को आपको select करके यहाँ पे PDF में डाल लेना है और उसके बाद आपको इनको drag करना है पर पोजिशन पर आपको सबसे पहला पेज आपको front पर जोना चाहिए सबसे पहला पर लिए गाए उसके बाद आपको इसको उपर लिया पर लिया है सारे जिसमें साइश-बैपर का जो थर्ड पेज़ोंगा वह वह आपका हैं डिटर आसाइंबेंट और देखिए आपको स्क्रींशोट लिया था तो वह प्रोपर नहीं आया था इसको भी ग्लिक क करने बाद च्लिक करने के लिए पर क्लिक कर देंगा किस आप सबसे हाई कुलेटे क्लिक कर देना है और इसके पार निकाल नकाल सकते हैं क्या ने जरने संटर से आपने रिवाल नेम परफ़िए पने रिवीडियर सेंटर हो ही आप प्रेशंटे से आपको किसी स्तर आप से रिवाल करना हो है plays मैं चैकर सकते हैं कि नियुम्हें के विडियो को दिंखने हैं किसे चैकि फ्रेंग संटर की वैबसाइट ऊपन करने हैं नियुम्हें आपको वीडियो के description box मिल लागा आप इसे open कीजिएगा open करने के वाद आपको अपना रीजर सेंटर करना हो कि आपको रीजर सेंटर कौन सा है आप सिंपली कुछ भी आपने पाइल का नेम लिख सकते हैं आप इसे नाम लिखेगा इससरे की टीचर को पज़ा सल जाए कि आपको असाइन्मेंट किसका दे रहे एक्जांबल की बात कर लो तो आप सिंपली अपने पीडियाफ को नाम रख सकते हैं अगर मैं लखनाओ की बात करूँ तो देखिए यहां पर इसे ओपन कर लिया है लखनाओ की यह नेजन सेंटर की वेबसेट मैंने ओपन कर रहे हैं आप ऊपर चेक कर सकते हैं यहां पर देखिए नीचे फिप पोइंट में आपके पीडियाफ के नेम के लिए आपको फॉर् के पाद को आपको डियाँ फ्रेंप कर लिया है इसके बाद से पहले पर अपने दただ ऐखना लिए कंडरेफिकर आपने डुखने प्रसकों को थे रहे हैं कि पाद छुए आपको प्रोग्राम ने डंच पर चयांकि आपको प्लीनेकाह सरो आपको, ऐस टार है पने इन्रोल्वर्टन नमबर हो गाए उसके जगह से रिप्लेश कर दिएगा इसके पाद अंडर स्कोर आपकी जून सा भी आपका प्रोग्राम है फिरेजाद करस्ट क कर देख में कर दिये एप्पीड़दें पूने की फॉर्णे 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 की फॉर् तो आपको simply बस अपने रिग्सेंटर की वेबसेट चेक करनी होंगी कि आपको महाँ पे कौन सा फोर्मेट आपको दिया हुआ किस फॉर्मेट में आपको अपने पिडियाप का फाइल लेनेम करना होगा अगर आपको कौई पोर्मेट में नहीं दिया हो है तो आप किसी फॉर् आप जैसे पर लिखेंगे और आपको आपको सब्सक्राइब के लिए आपको सब्सक्राइब मेंटर सब्सक्राइब पीडियाप बना लियोंगे इन सब के डीटेल्स आपको अपने डीजर सेंटर की वैबसाइट में मिलेंगी। आपको पहले जिखाया कि आपको आपको इस्ट्रेक्शन ओपर दिये होंगे । सारे सारे जो भी आपके इंस्ट्रक्शन्स होंगी उनके लिए मैंने डेडिकेटड वीडियो बनाई हुए आप जो मेरे यूट्यूब चैनल पर चेक कर सकते हैं और आपको बताया है कि किस इंस्ट्रक्शन को फोलो करके आपको अपने असाइन्मेंट की पीडियाप को बनान नहीं है आप जो अपने हाथ से लिखके आने की शीट पर लिखके उसको स्कैन करके प्रंट पेज भी लगा सकता है उसमें भी कोई भी दिक्कत नहीं होने वाले आपको ज़रूरी नहीं है कि उसको पीडियाफी बनाने या फिर आपको कंप्यूटर से बनाके लिखना है सब्सक्राइब करना चाहते है उसके लिखके लिखना कर सकते हैं